नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सभी? ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि आप सभी अपने घरों पर मजे में होंगे। बच्चों, मैं आपके लिए लेकर आया हूं क्लास एट्थ साइंस का chapter first, crop production and management. इसमें हम पढ़ेंगे फसलों के प्रकार, सिंचाई के तरीके, खाद बीज और फसलों को कैसे सुरक्षित किया जा सकता है। आपसे एक मजेदार क्वेश्चन भी पूछा जाएगा जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो शुरू करते हैं chapter first, crop production and management. आप वीडियो को अंत तक देखते रहें जिससे चैप्टर है पूरा समझ में आ जाए। सबसे पहले इंट्रोडक्शन, क्या मतलब है crop production और मैनेजमेंट का। India's most important crops included cotton, tea, rice, wheat and sugarcane. Other important cash crops include jute, groundnuts, coffee, oil seeds and spices. Another central feature of India's agriculture economy is the raising of livestock, particularly horned, uh, cattle, buffalo and goats. तो कहने का मतलब यह है कि भारत में कौन-कौन सी मुख्य फसलें बोई जाती हैं, उन फसलों को कैटेगराइज किया है। Cotton, tea, rice, wheat, sugar cane, इसके साथ में ही जिन फसलों से कैश मिलता है, तुरंत पैसा मिलता है किसान को, jute, groundnut, coffee, oil seeds और स्पाइसेस, मसाले वाली फसलें हैं। इसके साथ में ही जो crop production के साथ में लाइव स्टॉक भी रखा जाता है बच्चों, जिसमें पशुपालन है। पशुपालन से हमें बहुत सारी हमारी किसानों की इकोनॉमी चलती है, जिसमें बफेलो है, गोट है, बहुत सारे अलग-अलग पशु है, गाय है, ऊंट है, भेड़ है, बकरी है, वो पाली जाती है। In 2005 the country had 185 million cattle, substantially more than almost any other country. मतलब सबसे ज्यादा पशुपालन है वो भारत में किया जाता है। The cattle are used mainly as draft animals and for leather. जो पशु है वो उनको, अ, गाड़ी में खींचने के लिए या दूसरे उपयोग के लिए, दूध के लिए पाला जाता है। साथ में ही उससे हमें लेदर भी प्राप्त होता है, जिनसे जूते हैं, बैग हैं, बहुत सारी चीजें हैं वो लेदर की बनती हैं, बेल्ट बनती हैं और सब बहुत सारी चीजें बनती हैं। As farmers increasingly use machinery, the number of livestock they raise will probably decrease. बहुत सारी मशीनरी है वो उसका उपयोग करने लगे किसान, इसलिए जो अभी पशुपालन है या जीव जंतुओं का पालन है वो किसानों ने कम कर दिया है। Buffalo is the main animal used for producing milk and dairy products. जो भैंस पालन है उससे सबसे ज्यादा हमें दूध मिलता है, डेयरी प्रोडक्ट मिलते हैं। Milk production and distribution increased dramatically in the 1990s.
Because of a nation wide government supported cooperative dairy programme जो दूध पालन है, दुग्ध उत्पादन है, डेयरी फ़ार्मिंग है 1990 के बाद में बहुत तेज़ी से बढ़ी, क्योंकि वहाँ पर cooperative dairy farm programme farming शुरू हुआ। Sheep are raised for wool जो भेड़ है वो ऊन के लिए पाई जा, पाली जाती है and goats are then main meat animals goat से हमें मीट मिलता है। Many Indians particularly Hindus refuse to eat beef for religious reasons जो हिंदू हैं वो बीफ बीफ और पोर्क नहीं खाते हैं, सुअर और गाय का मांस को रिजेक्ट करते हैं। इसलिए अगर नॉन जो वेजिटेरियन है वो तो फ़सलों के उत्पाद खाएँगे और जो नॉन वेजिटेरियन है वो हिंदू नॉन वेजिटेरियन है वो निर्भर करते हैं गॉट पर। इसके साथ में although they eat other meat eggs and fish दूसरे मीट प्रोडक्ट है जैसे मुर्गा है, उनके अंडे हैं और फ़िश है, उन पर भी निर्भर करते हैं। तो फ़सलें हैं, उनके साथ में ही पशुपालन है, वो इम्पोर्टेंट है बच्चों। सबसे पहले हम बात करेंगे क्रॉप किसे कहते हैं, फ़सल किसको बोलेंगे। जो इधर उधर बिखरी हुई पौधे हैं, प्लांट है, उनको आप क्रॉप नहीं कह सकते। क्रॉप किसको बोलेंगे? When plants of same kind are grown and cultivated at one place on a large scale it is called a crop. तो बहुत अच्छी बात है कि क्रॉप उसको कहेंगे जो एक जगह पर और लार्ज स्केल पर एक ही प्रकार की फ़सल बोई जाती है, पौधे बोए जाते हैं, प्लांट बोए जाते हैं, उसको क्रॉप बोलेंगे। आप कह सकते हैं कि अगर गेहूँ का खेत है तो उसमें गेहूँ के पौधे हैं, बीज हैं, वो बोए जाते हैं उस फ़ील्ड में। अगर आप चावल उगा रहे हैं तो चावल के बीज हैं उसमें बोए जाएँगे, चावल के पौधे लगाए जाएँगे। तो मतलब एक पर्टिकुलर क्रॉप है, एक पर्टिकुलर प्लांट है, एक जगह पर उगाए जाते हैं लार्ज स्केल में, उनको हम बोलेंगे क्रॉप। और क्रॉप के example, crop of wheat means that all the plants grown in a field are that of wheat. अगर यहाँ पर वीट के अलावा अनवांटेड कोई प्लांट उग जाते हैं तो बच्चों उनको रूट आउट कर दिया जाता है और उनको पता है आपको क्या कहते हैं, वीड्स कहते हैं। तो एक पर्टिकुलर क्रॉप को एक पर्टिकुलर जगह पर फ़ील्ड में उगाया जाता है तो उसको एक फ़सल का नाम दिया जाता है। बच्चों क्रॉप यहाँ आप देख पा रहे हैं, इसमें एक विशेष प्रकार के पौधे हैं, वो पूरे फ़ील्ड लार्ज स्केल पर वो फ़ील्ड में लगाए हुए हैं, खेत में लगाए हुए हैं, तो इसको आप क्रॉप देख कह सकते हैं। इसके बाद में Types of crop, कितने प्रकार की फसलें होती हैं आपको पता है, आप पहले से जानते हैं। मुझे मालूम है कि आप बहुत होशियार हैं और आपको मालूम है, फिर भी हमें इनके टाइप पढ़ने हैं। दो तरीके की फसलें होती है, एक kharif crops. The crops which are sown in the rainy season are called kharif crop. जो बारिश के दिनों में बोई जाती है उसको खरीफ क्रॉप बोलते हैं। The rainy season in India is from June to September. जून से सितंबर का जो समय होता है वो बारिश का, मानसून का समय होता है और बारिश के समय जो फसल बोई जाती है उसको हम कहते हैं खरीफ की फसल। और इसके एग्जाम्पल है, पैडी का मतलब है आप जीरी बोल सकते हैं, चावल की खेती बोल सकते हैं, पैडी, मेज, मक्का, सोयाबीन, ग्राउंडनट, कॉटन। ये बाजरा, ज्वार, मक्का, ये सब किसमें आते हैं? खरीफ की फसल में आते हैं जो बारिश के दिनों में बोई जाती है। आपको ध्यान रखना है समय जून टू सितंबर। और दूसरी टाइप की फसल है rabi crops. The crops grown in the winter season are rabi crops, जो सर्दी के दिनों में बोई जाती है, ठंडे मौसम में बोई जाती है, वो रबी क्रॉप्स कहलाती है। Their time period is generally from October to March. अक्टूबर से लेकर के मार्च तक का जो समय होता है वो सर्दी का समय होता है और उस समय पर जो फसल बोई जाती है उसको रबी की फसल कहते हैं। एग्जाम्पल बिल्कुल सही है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर wheat, gram, pea, mustard and linseed, ये सारी फसलें हैं। गेहूं है, ये ग्राम चना है, मटर है, सरसों है, जो फसल बोई जाती है सर्दी के दिनों में रबी की फसल कहते हैं। बच्चों, एक प्रकार की फसल और होती है, यही आपके लिए क्वेश्चन है आज का, आपको इसका आंसर देना है। जो गर्मी के दिनों में बोई जाती है, मतलब अप्रैल से लेकर के मई का जो समय होता है, यहाँ ये देखेंगे आप अक्टूबर से मार्च तक तो हमने रबी की फसल बो दी, उसके बाद में जून से सितंबर के बीच में जो फसल बोई है वो खरीफ फसल है। इन दोनों के बीच का जो समय होता है वो मार्च से अप्रैल और मई, दो महीने का समय होता है। उसमें कौन सी फसलें बोई जाती है इसका आंसर आपको देना है और उन फसलों को क्या कहते हैं ये भी फसल का टाइप है, उसको आपको बताना है। बच्चों, हमारे देश में ये गर्मी के जो फसल होती है उसको बोया जाता है और आप गर्मी के दिनों में बहुत मजेदार तरीके से इनको खाते हैं। आपको पता है परंतु उसका नाम बताना है आपको इसके वीडियो के कमेंट बॉक्स में, और अगर इसका उत्तर आपको नहीं पता तो मैं अगले वीडियो में इसका आंसर आपको बताऊंगा। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखें।
Basic practices of production production का मतलब बच्चों उत्पादन है क्या क्या चीजें हमें करनी है प्रोडक्शन के लिए crop production में क्या क्या हमें प्रैक्टिस अपनानी है कौन कौन सी तरीके अपनाने हैं जिससे crop production हो सके। तो सबसे पहले हम इसका मीनिंग समझेंगे। कल्टीवेशन का मतलब है फसल उत्पादन। Cultivation of crop involve several activities. This activity, uh, these activities are referred as agri agricultural practices. जो फसल उत्पादन के लिए जो प्रैक्टिस की जाती है, जो कार्रवाई की जाती है, जो किसान है जो भी प्रक्रिया अपनाता है, उसको हम फसल उत्पादन के लिए क्या बोल रहे हैं, कल्टीवेशन बोल रहे हैं। दिस एक्टिविटीज आर, ये एक्टिविटीज कौन सी है, दिस या शायद गलत लिखा है, these activities are, सबसे पहले फसल बोने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, भूमि को तैयार करना पड़ेगा, मिट्टी को तैयार करना पड़ेगा, क्योंकि बीज बोने से पहले मिट्टी है वो रेडी होनी चाहिए। दूसरी एक्टिविटी है सोविंग, जब आपको मिट्टी तैयार कर लेंगे तो उसमें बीज बोने हैं, फसल को बोना है। इसके बाद में तीसरी प्रैक्टिस है एडिंग मैन्योर्स एंड फर्टिलाइजर्स, क्योंकि प्लांट है वो उनको मिनरल्स है, वो न्यूट्रिएंट्स हैं, वो सॉइल से मिलते हैं, तो सॉइल में मिनरल न्यूट्रिएंट्स हैं, उनको रेप्लिनिश करने के लिए किसान है वो खाद डालता है, घरों से देसी खाद डालता है, केमिकल्स भी डालता है, जिससे कि प्लांट के लिए वो अवेलेबल हो। इसके बाद में चौथी प्रैक्टिस है इरिगेशन, सिंचाई भी जरूरी है बच्चों, प्लांट के लिए पानी की बहुत ज्यादा आवश्यकता होती है, तो इरिगेशन सिंचाई करना वो भी एक फसल के कल्टीवेशन के प्रैक्टिस में आता है। और <clears throat> ये सारी एक्टिविटीज करने के बाद में प्रोटेक्टिंग फ्रॉम वीड्स, फसल को सुरक्षा भी देनी है, प्रोटेक्ट करना है, कोई इंसेक्ट पेस्ट है उससे सुरक्षित करना है। इसके साथ में ही जो वीड्स होते हैं, वीड का मतलब होता है unwanted plant in the crop field, जो अवांछनीय पौधे उग गए हैं उनको वहाँ से रूट आउट करना, निकालना। तो प्रोटेक्शन है वो क्रॉप का जरूरी है, अगर इनका प्रोटेक्शन नहीं करेंगे तो फसल है वो कीड़ों के द्वारा, जीवों के द्वारा, इंसेक्ट के पेस्ट के द्वारा नष्ट कर दी जाएगी, या अनवांटेड वीड्स हैं उनके द्वारा भी नष्ट कर दी जाएगी। तो प्रोटेक्शन करना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट है हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग का मतलब होता है बच्चों, फसल जब पक करके तैयार हो जाती है तो फसल को काट करके और निकालना, दाने निकालना, बीज है उनको निकाल करके लेके आना, तो फसल काटना, उसको थ्रेसिंग या कंबाइन या दूसरे तरीके से घरों में लेके आते हैं तो वो हार्वेस्टिंग कहलाती है। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस है स्टोरेज। फसल जब तैयार होकर के आ गई है, साफ होकर के आ गई है, तो उसको प्रॉपर जगह पर स्टोर करना। तो ये सारी प्रैक्टिसेज हैं वो प्रोडक्शन में, कल्टीवेशन में आती हैं। इन सभी को हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। बच्चों, सबसे पहली प्रैक्टिस है मिट्टी को में बीज को बोना है तो सबसे पहले खेत को तैयार करना है, मिट्टी को तैयार करना है फसल के लिए, बीज बोने के लिए। तो प्रिपरेशन ऑफ सॉइल क्या है? The preparation of soil is the first step before growing a crop. One of the most important task in the agricultural as to run the soil and loosen it. उसको आ, मिट्टी जो अभी तक जमी हुई है उसको जोतना, उसको आ, आ, लूज करना, ये प्रैक्टिस में आता है। अच्छे से आ, जोतेंगे, उसके बाद में उसमें मैच देंगे, बहुत सारी एक्टिविटीज हैं वो हलों के द्वारा की जाती है, जिससे कि मिट्टी के कण हैं वो आपस में फ्री हो जाएं, वो जुड़े नहीं रहें, वो लूज हो जाएं। और क्योंकि लूज होंगे तो ही बीज हैं वो जर्मिनेट हो पाएंगे, अन्यथा बीज जर्मिनेट नहीं होंगे, बीज सो नहीं कर सकते हम। This allow the roots to penetrate deep into the soil. वो बीजों के उगने के लिए भी जरूरी है और रूट है वो नीचे तक गहराई तक जाने में मदद करती है। The loose soil allows the roots to breathe easily even when they go deep into the soil. बच्चों, आपको पता है प्लांट की रूट है, प्लांट है वो भी रेस्पिरेशन करते हैं, ब्रीथ करते हैं। तो अगर लूजन सॉइल होगी, ढीली होगी, उसको आपने जोत करके और फ्री कर दिया है, लूज बना दिया है, तो आसानी से वो प्लांट की रूट्स हैं वो सांस ले सकती हैं। Loosened soil helps in the growth of uh, earthworm and microbes present in the soil. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अर्थवॉर्म और माइक्रोब्स के ग्रो होना भी जरूरी है, क्योंकि ये फसल के डेवलपमेंट ग्रोथ के लिए जरूरी होते हैं। अर्थवॉर्म और माइक्रोब्स ये बेनिफिशियल ऑर्गेनिजम्स हैं। These organisms are friends of the farmers since they further turn and loose the soil and add humus to it. मतलब वो छोटे छोटे होल बना देते हैं जिससे आसानी से सॉइल में फसल बोने के बाद में तो खेत को आप जोत नहीं सकते हैं, तो ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, अर्थवॉर्म है, वो उसको होलो बना देते हैं सॉइल को और आसानी से एयर है वो जा सकती है। साथ में ये डेड और डिकेइंग मैटर को कंपोज करके, डिकम्पोज करके और सॉइल में मिलाते रहते हैं और वो ह्यूमस है वो प्लांट के लिए अवेलेबल होता है। तो इस तरीके से सबसे पहली प्रैक्टिस है वो हमने देखा यहाँ पर कौन सी है, प्रिपरेशन ऑफ सॉइल। इसमें क्या करेंगे, tilling, the process of loosening and turning the soil is called tilling और ploughing. This is done by using a plough. हल चला करके उसको जोता जाता है, उसको इस तरीके से आप ये हल देख पा रहे हैं, उसको उठाया जाता है, उखाड़ा जाता है जमी हुई सॉइल को और गोड़ लगाई जाती है हल के द्वारा। एग्रीकल्चरल इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंट्स फॉर टिलिंग, कौन कौन सी चीजें हैं जो टिलिंग के लिए जोतने में काम आती हैं। Plough, in old days people use wooden plough but in nowadays people use iron plough. पहले हल चलाने के लिए लकड़ी के हल होते थे जोतने के लिए, फसलों को तैयार करने, खेती तैयार करने के लिए, जमीन तैयार करने के लिए ये वुडन प्लग है, हल है। आजकल आयरन का प्लग आ गया, लकड़ी के बजाय लोहे का हल आ गया है और आपके घरों में आसपास आपने इनको देखा होगा। Agricultural implements for tilling, hoe, it is a simple tool which is used for reviewing weeds and for loosening the soil. ये होए यूज करते हैं। कल्टीवेटर है। Nowadays ploughing is done by tractor driven cultivator. The use of cultivators save labor and time. आप ये देख पा रहे हैं, ये कल्टीवेटर है, वो फसल को तैयार करने के लिए, खेती को तैयार करने के लिए हल है, वो चलाए जाते हैं, ट्रैक्टर के द्वारा खींच खींचे जाते हैं और बहुत तेजी से खेत को जोत दिया जाता है, जिसमें श्रम की बचत होती है, समय की बचत होती है। इसके बाद में दूसरी प्रैक्टिस है सोविंग। सोविंग का मतलब बीज बोना। बीज बोने के लिए क्या करना होगा, सिलेक्शन ऑफ सीड्स। बच्चों, फसल बोने के लिए हमें सबसे अच्छे बीज होने चाहिए। बीज अच्छी क्वालिटी के, अच्छी वैरायटी के होंगे तो फस, फसल है वो अच्छी उगेगी। तो सबसे पहला काम है बीज बोने के लिए selection of seeds. Sowing is the most important part of crop production. Before sowing good quality seeds are selected. किसान है वो ऐसा करते भी है, आजकल तो हाइब्रिड सीड है मार्केट में अवेलेबल है, परंतु अगर फसल अपनी खुद के बीजों में से सिलेक्शन करना है तो वो छांट करके जो अच्छे सीड होते हैं, मोटे होते हैं, जिनके प्लांट में कभी रोग नहीं लगा, उस प्रकार के बीज है वो बोने के लिए सेलेक्ट करते हैं। Good quality seeds are clear and healthy seeds of good variety, अच्छी वैरायटी होनी चाहिए। Farmers prefer to use seeds which give a high yield. कौन से बीज को बोने में वो किसान है प्राथमिकता देते हैं, जिनका प्रोडक्शन ज्यादा हो, जिनका उत्पादन ज्यादा हो, वो किसान प्रेफर करते हैं।
Tools used for sowing seeds, जो बीज बोने के तरीके हैं, उपयोग है, तकनीक है, वो कौन-कौन सी है। सबसे पहली टेक्निक है traditional tool. The tool used traditionally for sowing seeds is shaped like the funnel. The seeds are filled in the funnel, passed down through two or three pipes having sharp ends. These ends pass into the soil and place uh, seeds in the soil. Traditional method of sowing का आप देख पा रहे हैं, हल के साथ में एक कीप के आकार का, फनल के आकार का एक टूल लगा दिया जाता है और उसमें बीज है वो भर दिए जाते हैं और नीचे हल के जो जमीन में गड़ रहा है वहां पर वो पतला हो जाता है, तो बीज हैं वो धीरे-धीरे हल के साथ में गिरते रहते हैं। तो ये पुराना तरीका है जो हमारे किसान हैं पुराने जमाने में ट्रेडिशनल खेती में काम लेते थे, परंतु आजकल जो बीज बोने के लिए अलग टूल आ गए। Tools used for sowing seeds, seeds drill, ये ड्रिल टेक्निक आ गई। Nowadays the seeds drill is used for sowing with the help of tractor. This tool sows the seeds uniformly at a proper distance and depth. It also ensures the seeds get covered with the soil. ये ड्रिल मशीन आप देख पा रहे हैं, जहां पर बीज हैं वो भर दिए जाते हैं उसमें और उसके बाद में वो प्रॉपर डिस्टेंस पर बीज को जमीन के अंदर गिराते रहते हैं। साथ में ही वो बीज खुला ना रह जाए इसलिए उस पर मिट्टी भी कवर कर दी जाती है। तो ये ड्रिल सीड मशीन है। इसके बाद में तीसरी प्रैक्टिस है adding manure and fertilizers. Manure और फर्टिलाइजर्स है वो बीज को ग्रो करने के लिए, बीज को न्यूट्रिशन देने के लिए जरूरी होते हैं। तो फसल उगाने के लिए एडिंग मैन्योर एंड फर्टिलाइजर्स है वो भी होते हैं। The substances which are added to the soil in the form of nutrient, मैंने अभी बताया पौधों को, सीड्स को न्यूट्रिशन चाहिए तो न्यूट्रिएंट है वो डाले जाते हैं for the healthy growth of plants are called manure and fertilizers. Soil supplies mineral nutrient to the crop. These nutrients are essential for the growth of plants. In certain areas, if in the same farmers grow crop field, the field is never uncultivated or fallow. Because of this continuous growing of crops makes the soil poor in certain nutrients. Therefore, farmers have to add manure to the field to replenish the soil with nutrients.
मतलब कहने का क्या है कि जहाँ पर लगातार इंटेंस खेती होती है, लगातार फसल बोई जाती है, एक फसल कटने के बाद में दूसरी फसल बो दी जाती है, तो बच्चों आपको पता है कि लगातार सॉइल में से प्लांट है, फसल है, वो न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब कर रही है, तो सॉइल है वो न्यूट्रिएंट पुअर हो जाएगी, उनमें पोषक तत्व की कमी हो जाएगी। तो किसान क्या करेगा, इन पोषक तत्व की पूर्ति करने के लिए, प्रतिपूर्ति के लिए क्या डालता है फसल में, मैन्योरिंग करता है, उसमें फसल में खाद डालता है, और खाद डालने से वो क्या हो जाएगी, सॉइल है वापस न्यूट्रिएंट रिच हो जाएगी, और न्यूट्रिएंट रिच हो करके और फिर वो नेक्स्ट फसल है उसमें अच्छी ग्रो करेगी। तो इस तरीके से मैन्योर्स और फर्टिलाइजर्स के बारे में बताया। मैन्योर क्या है, मैन्योर जो ऑर्गेनिक खाद होती है उसको मैन्योर बोलते हैं, और केमिकल फर्टिलाइजर्स होते हैं, केमिकल खाद होती है उसको हम फर्टिलाइजर्स बोलते हैं। आप दोनों ही तरीके के ये खाद को जानते हैं बच्चों। Manure is an organic substances obtained from the decomposition of plant or animal wastage. It can be prepared in the fields. It provides a lot of humus to the soil. It is relatively less rich in plant nutrient. इसमें कम पोषक तत्व होते हैं परंतु उपयोगी बहुत है, क्योंकि मैन्योर्स हैं वो हमारे स्वास्थ्य के लिए, हमारे वातावरण के लिए नुकसान नहीं करते, जबकि केमिकल फर्टिलाइजर्स हैं उनके कुछ नुकसान भी पाए जाते हैं। Fertilizers is an inorganic salts. They are prepared in factories. It does not provide any humus to the soil. Fertilizers are very rich in plant nutrient. इनमें पोषक तत्व बहुत ज्यादा होते हैं, like nitrogen, phosphorus and potassium, परंतु बच्चों बहुत ज्यादा फर्टिलाइजर अगर हम डालते हैं तो वो हमारे खेत के लिए, हमारे क्रॉप फील्ड के लिए नुकसानदायक होते हैं। लगातार ज्यादा मात्रा में फर्टिलाइजर ज्यादा अगर दे दिया जाएगा, अगर आपको ज्यादा दूध पिला दिया जाए, ज्यादा खाना खिला दिया जाए तो उल्टियाँ होना शुरू हो जाती है। इसी तरीके से किसान है वो प्रॉपर फर्टिलाइजर्स खेत को सप्लाई करना चाहिए, नहीं तो वो उसकी फसल अच्छी होने के बजाय खराब हो जाएगी। तो ये फर्टिलाइजर्स के बारे में है। एग्जाम्पल फर्टिलाइजर्स के दिए हैं urea, ammonium sulphate, super, super phosphate, potash, NPK, nitrogen, phosphorus and potassium, ये कुछ एग्जाम्पल दिए हैं। और ए मैन एडिंग फर्टिलाइजर्स आप यहाँ देख पा रहे हैं, ये खेत में ऐसे ही छिड़काव करना या ये, ये स्प्रे मशीन के द्वारा खेत में मैन्योर फर्टिलाइजर डालना, ये आप प्रैक्टिस में देखते हैं आपके आसपास। तो बच्चों इस तरीके से यहाँ पर हमने तीन प्रैक्टिसेस पढ़ ली। चौथी प्रैक्टिस है वो हमारी है इरिगेशन।
तो इरिगेशन को हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। बच्चों, आप देखते रहिए देखते रहिए मेरे वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल का नाम है Knowledge मंडली। बच्चों, आपको कमेंट बॉक्स में जो क्वेश्चन पूछा गया था उसका उत्तर लिखना है और क्वेश्चन को फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ। क्वेश्चन है आपके लिए, जो अप्रैल और मई के महीने में गर्मी के दिनों में जो फसल बोई जाती है उसको क्या नाम दिया जाता है और उस फसल में कौन-कौन सी फसलें बोई जाती हैं, इसका उत्तर आपको बताना है। अगर आपको उत्तर देने में कठिनाई होती है तो नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पर इरिगेशन के साथ में हम पढ़ेंगे, आपको उत्तर बताएंगे। मैं इरिगेशन के नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी लेकर के आ रहा हूँ, तो उसके साथ में हम आपके क्वेश्चन का आंसर देंगे। तो आप देखते रहिए Knowledge मंडली और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.